हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो के अंदर हमारा टॉपिक है Epitoky या heteroneries. B.Sc first year zoology का सेकंड सेमेस्टर है Higher Non-chordata, और कई बार इसमें शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि Heteroneries क्या है या Epitoky क्या होता है। तो इस वीडियो के अंदर हम इस शॉर्ट क्वेश्चन को कवर करेंगे। हालांकि Neries के बारे में ऑलरेडी मैं इसकी कई सारे टॉपिक्स कवर कर चुका हूँ, डाइजेस्टिव सिस्टम से लेकर रिप्रोडक्टिव सिस्टम या इसकी मॉर्फोलॉजी सब कुछ कवर कर चुके हैं। इसमें हमारा टॉपिक शॉर्ट क्वेश्चन हम कवर कर रहे हैं Epitoky, जो कि दो नंबर में पूछा जाता है एग्जाम पेपर में। तो बहुत ही आसान है, इसको थोड़ा सा आपको समझना होगा। Neries के सेक्सुअली मैच्योर हो जाने पर इसकी बॉडी के अधिकांश, देखिए दोस्तों Neries जो होता है वो एनिलिडा का एक मेंबर है और Neries की बॉडी जो होती है वो सेगमेंटेड होती है। Neries की जो बॉडी का जो आगे वाला पार्ट होता है उसको हम बोलते हैं एंटीरियर पार्ट, पीछे वाला जो पार्ट होगा उसको हम बोलेंगे पोस्टीरियर पार्ट। आइए मैं आपको इसको डायग्राम की हेल्प से समझाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये हमारे पास Neries का डायग्राम है, ये आगे वाला पार्ट है, ये इसका माउथ है। तो आगे वाले पार्ट को हम बोलेंगे एंटीरियर पार्ट और ये इसका पीछे वाला पार्ट है, इसको हम बोलेंगे पोस्टीरियर पार्ट। ये देखिए इसकी बॉडी सेगमेंटेड होती है, ये एंटीरियर सेगमेंट है, ये पोस्टीरियर सेगमेंट है। तो Epitoky क्या होता है आइए समझते हैं। तो सिंपली दोस्तों Epitoky क्या है, Neries जब सेक्सुअली मैच्योर हो जाता है तो इसकी बॉडी के जो अधिकांश पोस्टीरियर सेगमेंट गैमेट से भरे होने के कारण, यानी पीछे वाले जो सेगमेंट होते हैं वो उसमें गैमेट्स बन जाते हैं और गैमेट से भरे होने के कारण इसकी मॉर्फोलॉजी और एनाटॉमी में काफ़ी डिफ्रेंशिएशन शो होता है। यानी Neries जो होता है वो जैसा पहले था वो ऐसा अब नहीं रह जाता। क्यों ऐसा नहीं रह जाता? क्योंकि उसमें गैमेट्स बन जाते हैं उसके पोस्टीरियर सेगमेंट में। तो ऐसे सेगमेंट Neries के या वोम के सेक्सुअल पार्ट या एपिटोक का फॉर्मेशन करते हैं। तो सिंपली मैं कहूंगा कि पोस्टीरियर जो पीछे वाला भाग है उसमें गैमेट बन जाता है, तो गैमेट वाले पार्ट को हम क्या कहेंगे, एपिटोक, करेक्ट। आगे वाला जो पार्ट है जिसमें कुछ सेगमेंट जिनमें गैमेट का फॉर्मेशन नहीं होता, गैमेट का निर्माण नहीं होता, उसे हम बोलेंगे एसेक्सुअल पार्ट या इसे हम बोलेंगे एटोक। तो जिसमें सेक्सुअल पार्ट है उसे हम बोलेंगे एपिटोक और जिसमें सेक्सुअल पार्ट नहीं है उसे हम बोलेंगे एटोक। तो इस प्रकार से Neries की जो बॉडी है वो दो भागों में डिवाइड हो गई, ठीक है। तो इसीलिए हम बोलते हैं Heteroneries. Heteroneries का मतलब क्या होता है? हिटरो वर्ड का मतलब होता है डिफरेंट, यानी Neries की बॉडी दो डिफरेंट पार्ट में डिवाइड हो गई, एपिटोक और एटोक। सेक्सुअली मैच्योर Neries जिसमें एटोक और एपिटोक दोनों भाग होते हैं, ध्यान रखना ये मेन डेफिनेशन है। सेक्सुअली मैच्योर Neries, ऐसा Neries जो कि सेक्सुअली मैच्योर हो गया है, अब इसमें एटोक और एपिटोक दोनों तरह के भाग हैं, इसे हम बोलेंगे Heteroneries. और एसेक्सुअल स्टेज में सेक्सुअल स्टेज में चेंज होने की यह घटना Epitoky कहलाती है। देखिए दोस्तों, जब Neries में कोई भी गैमेट का फॉर्मेशन नहीं हुआ था तो उस समय वो एसेक्सुअल स्टेज थी। तो एसेक्सुअल स्टेज से जब वो सेक्सुअली स्टेज में आता है तो इसी घटना को हम बोलते हैं Epitoky. तो डेफिनेटली आपने समझ लिया होगा कि Epitoky या Heteroneries क्या है। ये दोनों सेम है और Heteroneries हम किसे कहते हैं आप ऑलरेडी समझ गए होंगे। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।